दिवाली की रौनक देश के हर एक कोने में देखने को मिल रही है। दिवाली की रात आस्था के दीप जलते ही अपने भक्तों को दर्शन देने धरती पर स्वयं मां लक्ष्मी पधारती हैं। उनके संग शुभता के देव श्री गणेश भी होते हैं। इस दिन हर घर में मां लक्ष्मी के मंत्र गूंजते हैं। हर ओर दिए की लौ में खुशी और उत्सव के रंगों से धरती जगमगा उठती है। इस दिन भगवान गणेश, माता लक्ष्मी, भगवान राम, माता सीता और हनुमान जी की पूजा की जाती है। ऐसी मान्यता है कि इस दिन भगवान गणेश और माता लक्ष्मी की पूजा करने से धन दौलत में बरकत होती है। लेकिन क्या आप जानते हैं इस बार दिवाली पूजन का शुभ मुहूर्त क्या रहने वाला है? इस बार दिवाली पर लक्ष्मी पूजा के दो शुभ मुहूर्त हैं। पहला शुभ मुहूर्त प्रदोष काल में है। प्रदोष काल 12 नवंबर को शाम 5:28 से रात 8:07 तक रहेगा, जिसमें वृषभ काल 5:39 से 7:33 तक रहेगा। इस अवधि में पूजा करना सबसे उत्तम होगा, यानी लक्ष्मी पूजन के लिए आपको 1 घंटा 54 मिनट का समय मिलेगा। लक्ष्मी पूजा का दूसरा शुभ मुहूर्त निशीथ काल में मिलेगा। निशीथ काल 12 नवंबर को रात 11:39 से 12:32 तक रहेगा। अब ये जानना जरूरी है कि कैसे करें दीपावली की पूजा। दीपावली पर पूर्व दिशा या ईशान कोण में एक चौकी रखें। चौकी पर लाल या गुलाबी कपड़ा बिछाएं। पहले गणेश जी की मूर्ति रखें, फिर उनके दाहिने ओर लक्ष्मी जी को रखें। आसन पर बैठें और अपने चारों ओर जल छिड़क लें। इसके बाद संकल्प लेकर पूजा शुरू करें। एक मुखी घी का दिया जलाएं, फिर मां लक्ष्मी और भगवान गणेश को फूल और मिठाइयां अर्पित करें। इसके बाद सबसे पहले गणेश और फिर मां लक्ष्मी के मंत्रों का जाप करें। आखिर में आरती करें और शंख बजाएं। घर में दीपक जलाने से पहले थाल में 5 दीपक के साथ फूल रखें। इसके बाद घर के अलग अलग हिस्सों में दिए रखना शुरू करें। घर के अलावा मंदिर में भी दीपक जलाएं। मां लक्ष्मी पूजा के नियम और सावधानियां। दीपावली का पूजन लाल, पीले या चमकदार रंग के कपड़ों में ही करें। काले, भूरे या नीले रंग से परहेज करना चाहिए। इसके अलावा मां लक्ष्मी की पूजा सफेद या गुलाबी कपड़े पहनकर ही करने से लाभ होता है। मां लक्ष्मी की पूजा का सही वक्त बीच रात में ही होता है। साथ ही ये भी जानना जरूरी है कि मां लक्ष्मी की पूजा में वो गुलाबी कमल के पुष्प पर ही बैठी हों। मां लक्ष्मी को गुलाबी फूल, खासकर कमल चढ़ाना सर्वोत्तम माना जाता है।